Hello friends.
हेलो बच्चों, अभी हमारा साइंस का चैप्टर सेवन चल रहा था, गेटिंग टू नो plants. इसमें हम पिछले वीडियोस में tree, herb, shrub, climber, creeper, उसके बाद stem और लीव्स, ये सब पढ़ चुके थे। आज हम roots के बारे में पढ़ेंगे। ओके, इसमें roots के लिए कुछ एक्टिविटीज़ दी हुई हैं और उन एक्टिविटीज़ के थ्रू हम ये जानेंगे कि roots का क्या फंक्शन है एक प्लांट में। ओके, roots किस तरीके से काम आती हैं। ये एक फिगर दिया हुआ है, इसको देख करके ये बताना है कि ये पहेली और बूझो दोनों वाटरिंग कर रहे हैं प्लांट को, इसमें से कौन सही तरीके से वाटरिंग कर रहा है। ऑब्वियसली पहेली जो है सही से वाटरिंग कर रही है क्योंकि वो फ्लावर पॉट के अंदर वाटर डाल रही, और बूझो क्या कर रहा है, जस्ट जो प्लांट के बाहर लीव्स निकल रही हैं उनको वाटर दे रहा है। इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि plants को जो वाटर पहुंचता है वो roots के थ्रू पहुंचता है, और ये वाटर जो है जब roots में ही नहीं जाएगा तो उस प्लांट को कैसे वाटर मिलेगा। मीन्स पहली एक्टिविटी हमारी ये चेक करने के लिए है कि roots जो है plants के डिफरेंट वाटर, plants के डिफरेंट पार्ट को वाटर और मिनरल्स कैरी करते हैं। उसके लिए हमने पहली एक्टिविटी में क्या है, आपको बाहर से कोई दो छोटे से प्लांट डिग आउट करके लेकर आने हैं निकाल के। ओके, एक को पॉट के अंदर में रूट सहित सॉइल में डाल देना है और दूसरे के रूट कट करके डालना है। फिर आप कुछ दिनों तक इसको जब वाटरिंग करेंगे तो कुछ दिनों बाद आप क्या देखेंगे, ये वाला प्लांट तो हेल्दी रहेगा बट ये वाला प्लांट क्या होगा, सूख जाएगा। क्यों? क्योंकि इस प्लांट में roots थी और roots जो है सॉइल के थ्रू वाटर और मिनरल्स कैरी करके plants को दे रहे थे, इसलिए plants हेल्दी था। तो पहली एक्टिविटी से हमें क्या पता चला कि roots जो है plants के लिए वाटर और मिनरल कैरी करके plants के डिफरेंट पार्ट को भेजती हैं। ओके, दूसरी एक्टिविटी क्या है, दूसरी एक्टिविटी के थ्रू हम ये जानेंगे कि जो roots हैं वो प्लांट को सॉइल में एंकर करके रखती हैं, मींस उसको पकड़ के रखती हैं प्लांट को, जिससे कि प्लांट को स्टिफनेस मिलती है, वो जमीन में अच्छे से स्टिफन होके रहते हैं और वो होल्ड रहते हैं। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम एक कटोरी के अंदर में एक कॉटन, कॉटन का बड लेकर के और उसको गीला करके उसके अंदर कुछ सीड्स डालेंगे। सीड्स कौन से डालेंगे, ये ग्राम का, चने का सीड डाल देंगे। ओके, और कुछ दिन तक उसको हल्का हल्का सा वाटर देते रहेंगे, स्प्रिंकल करते रहेंगे वाटर का। फिर दो तीन दिन में ही उसमें क्या होगा, वो स्प्राउट होना शुरू हो जाएगा और उसमें roots आनी शुरू होंगी।
फिर कुछ दिनों बाद जब वो रूट्स थोड़ा और बढ़ने लगेंगी, फिर हम क्या करेंगे, फिर जब उस सीड्स को उस कॉटन से अलग करने की कोशिश करेंगे, तब हम क्या देखेंगे कि जो रूट उसमें डेवलप हुई थी, जो स्प्राउट्स आए थे, वो क्या कर रहे हैं, वो कॉटन को होल्ड कर किए हुए हैं, जगह जगह से उनको पकड़ के रखा हुआ है। मीन्स इस एक्टिविटी के थ्रू हम क्या जानेंगे रूट्स की दूसरी प्रॉपर्टी कि वो एंकरिंग का काम करते हैं। पहली प्रॉपर्टी क्या हो गई थी, ये जो है सॉइल से वाटर और मिनरल्स कैरी करके प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स को देते हैं। ओके, अब नेक्स्ट टॉपिक क्या है, टाइप ऑफ roots. क्या सारे plants की roots एक ही टाइप की होती हैं?
नहीं।
नहीं। उसके लिए क्या है कि जब हम एक्टिविटी के थ्रू जाएंगे तो बाहर से अगर कुछ प्लांट डिग आउट करके लाएंगे तो हम देखेंगे कि इसमें दो तरीके के roots आपको देखने को मिलेंगे अलग अलग। जब अलग अलग छोटे प्लांट लेके आएंगे तो देखेंगे कि किसी में किसी टाइप की रूट है, किसी में दूसरे डिफरेंट टाइप की रूट है। तो दो टाइप की कौन कौन सी रूट होती हैं? First is called tap root.
Tap root.
Tap root क्या होती है? टैप रूट में एक मेन रूट निकलती है, एक मोटी सी, जैसे ऊपर tree का stem निकलता है, प्लांट का stem निकलता है, उसी तरीके से इसमें नीचे साइड में एक मेन रूट निकलती है। ओके, एक मेन रूट निकलेगी। ये मान लीजिए आपकी सरफेस हो गई, सरफेस के ऊपर आपका ये प्लांट हो गया, ओके, ये लीव्स वगैरह हो गई, तो इसके नीचे एक रूट निकलेगी, मेन रूट होगी, ये थोड़ी सी जो है इस टाइप की होगी, और उस रूट से डिफरेंट ब्रांचेस निकलेंगी roots की। ओके, छोटी छोटी सी कई सारी नेट टाइप की रूट निकलेंगी। इस रूट को हम क्या बोलते हैं?
Tap root.
Tap root. Okay, इस टैप रूट में जो ये डिफरेंट ब्रांचेस, ये छोटी रूट निकल रही, इन roots को हम lateral root बोलते हैं। ओके, और इस होल टाइप को हम टैप रूट बोलते हैं। दूसरी टाइप जो है roots की, वो कहलाती है fibrous root.
Fibrous root.
Fibrous root में एक कोई मेन रूट नहीं होगी। ओके, इसमें डिफरेंट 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 जैसे फाइबर टाइप के fibrous roots निकली होंगी और कोई एक मेन रूट नहीं होगी। इसको हम क्या बोलते हैं? Fibrous root. Okay, तो हमारी roots कितने टाइप की हो गई? दो टाइप की हो गई, टैप रूट और fibrous root. Fibrous root. Lateral root जो है उसी टैप रूट का एक पार्ट है। ओके, तो अभी नेक्स्ट एक्टिविटी क्या है? नेक्स्ट एक्टिविटी में बूझो ये कहना चाहता है कि उसके पास में एक ब्रिलियंट आइडिया है, वो ये जान सकता है कि किस प्लांट की रूट किस टाइप की होगी बिना प्लांट को डिग आउट किए। आपको प्लांट उखाड़ के देखने की जरूरत नहीं है। कैसे?
आपको याद होगा जब हम लोगों ने लीफ चैप्टर पढ़ा था, लीफ में हमने लीफ वेनेशन पढ़ा था। लीफ वेनेशन कितने टाइप के थे? leaf Venation two types के थे।
Two type के। उसका डिस्क्रिप्शन आपको ऊपर आ जाएगा लिंक में।
उसमें एक तो फर्स्ट था रेटिकुलेट वेनेशन, सेकंड था पैरेलल वेनेशन। जब आप इस एक्टिविटी को करेंगे, बाहर से डिफरेंट टाइप के लीव्स वाले प्लांट अगर डिग आउट करके और उनको देखेंगे तो जिनमें आपको पैरेलल वेनेशन मिलेगा लीव्स में, उनकी roots कैसी होंगी? उनकी roots फाइब्रस होंगी। ओके, और जिन लीव्स में आपको रेटिकुलेट वेनेशन मिलेगा उनकी रूट जो है tap roots होंगी।
tap रूट
ओके, तो हम जो है प्लांट की लीव्स देख करके भी ये बता सकते हैं कि इसकी रूट किस टाइप की होगी। ओके, तो इस टाइप से ये एक चार्ट भी आप बना सकते हैं। प्लांट आप बाहर से लेके आए, उसका प्लांट का जो है नाम लिखा, उसकी टाइप ऑफ लीफ वेनेशन, उसकी लीफ का वेनेशन क्या टाइप था और उसके हिसाब से उसका रूट का क्या टाइप होगा। ओके, इस हिसाब से हम लोग जो है ये एक चार्ट तैयार कर लेंगे और हमें जो है डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें पता चल जाएंगी कि कौन-कौन से plants में कौन-कौन सी रूट होती हैं। तो roots के बारे में ऑलमोस्ट हम लोगों ने पढ़ लिया। Roots जो हैं, अब हम आ जाते हैं इस पे कि ये जो stem है मेन पार्ट, ओके, stem क्या होता है? Stem just two way traffic की तरह काम करता है। टू वे ट्रैफिक कैसे? अब देखिए आपने क्या पढ़ा था पहले कि लीव्स जो है आपका फूड बनाती हैं, ओके, सनलाइट, क्लोरोफिल और कार्बन डाइऑक्साइड की हेल्प से। ये फूड क्या होता है? ये फूड ये ब्रांचेज और स्टेम्स के थ्रू ट्रांसमिट होके डिफरेंट पार्ट्स में जाता है, इवन roots में भी जाता है। ओके, तो ये तो हो गया एक way, one way. Second way कि roots आपका जो है वाटर एंड मिनरल्स कैरी करती हैं और stem के थ्रू डिफरेंट पार्ट में plants के ब्रांचेज में, लीव्स में सब जाता है। ओके, तो ये अपवर्ड मूवमेंट हो गया। ओके, मींस stem जो है एक टू वे ट्रैफिक की तरह काम करता है। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? ये जो है कंडक्ट करता है, stem जो है कंडक्ट करता है, जो वाटर मिनरल्स वगैरह रूट कलेक्ट करती हैं और जो लीफ जो है फूड बनाते हैं उनको एक पार्ट से दूसरे पार्ट में। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फ्लावर का डिस्क्रिप्शन पढ़ेंगे। ओके, ओके बच्चों, बाय।
Bye friends.